है लो फ्रेंड्स मैं शीमिरन बंसल आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं आवले और हरी मिर्टका आचार आउला और हरी मिर्टका आचार खाने में बहुत ही तेश्टी होता है आवला हमारे स्वास्ते के लिए काफी लाबदायक होता है इसलिए ये आचार healthy भी होता है और इसे घर पे बनाना बहुती easy और एकदम simple है और इस तरह से बनाया हुआ हमारा ये आउले का चार काफी लंबे समय तक चलता है तो आप इस तरह एक बर घर पर ये आउले का चार जुरूट राई करें तो चलिए बनाना शुरू करते हैं राई लिए रफप एक चमच मैंने याँ पर नमक लिए नमक अचार में बहुत ही जूरूरी होता है क्योंकि नमक अचार में प PCR का काम करता है श् attempted ये ज्रूहादा टीश्पून में या पर हीं लिए एक चम्मकHHHH haldी पाउटर area एक चम्मच मेथी दाना एक चम्मच लाल मिर्स पाउडर और तू टेबल स्पून में यहां पर सर्षो का तेल यूज करूंगी अचार बनाने के लिए सबसे पहले हम आउले को उबालेंगे जिसके लिए मैंने गैस पर एक बरतर में पानी गरम होने के लिए रख दिया इसमें हम अपने यह आउले डाल देंगे अब इसमें हम आधा चोटी चमच अल्दी पाउडर डाल देंगे इनको हम 4-5 मिंट तक उबाल लेंगे और जब तक हमारे आउले उबलते हैं तब तक हम अपने मसाले रोष्ट करके त्यार कर लेते हैं एक पैन में हम सारे मसालों को डाल देंगे इनको हम हलका सा रोष्ट करेंगे गैस की फ्लेम हम लो रखेंगे बसे इनको हम हलका सा रोष्ट करेंगे ज्यादा नहीं बस इनकी हमें नमी खतम करनी है और यह देखिए यह हमारे मसाले रोष्ट हो चुके हैं अब गैस की फ्लेम ह हमारे यह आंवले भी बुल चके हैं cavored इन आओलों को हम पानी से बहार निकाल लेंगे कि अब कि पानी से बाहर निकालने के दुछे साना करेंगे हूसा के उपभियों और इंदर हमारे ये मसाले हो चुके हैं अब इनको हम एक मिकसर क्राइंडा जार में डाल देंगे और इनको हम दरदरा पीस लेंगे और यह देखिए यह मसालों को हमने दरदरा पीस लिया मसालों को बस हमें इस तरह से दरदरा ही पीसना है इसे ज़्यादा पारिक नहीं करना और इधर हमारे यह आमले ठंडे हो चुके अब इन आमलों की हम इस तरह से कलिया निकाल लेंगे आमले उबलने के बाद कलिया बिल्कुल आराम से ये अलग हो जाती है और ये देखिए ये सारी कलिया हमने आमले की अलग कर ली है अब इन कलियों को हम प्लेट में इस तरह से एक एक करके बिल्कुल अलग अलग फैला देंगे ऐसा करने से हमारा आउला का अचार है वो काफी लंबे समय तक चलेगा क्योंकि इनमें जो भी थोड़ा बहुत पानी है वो सूख जाएगा इधर हमने गैस पर एक पैन रख दिया इसमें हम टू टेबल स्पून ओयल डाल देंगे और ओयल को हम धुआ निकलने तक गरम करेंगे यह हमारा ओयल गरम हो चुका है अब इसको हम थोड़ा हलका सा छंडा कर लेंगे इसको हम पूरी तरह छंडा नहीं करेंगे बस हलका सा छंडा करेंगे और ये देखिए हमारा ओयल थोड़ा साथन्दा हो चुका है अब इसमें हम अपने प्रद़ेक उट हुए मसाले डाल देंगे साथ में हम हल्दी पाॉडर लाल मिर्च पाउडर और ये हिंग साथ में ये कटिय हुई हरी मिर्च डाल देंगे अब इनको हम मसालों में बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिर्स को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम अपने ये आउले की कलिया डाल देंगे इनको मैंने 15-20 मिन तक सुका लिया था साथ में इसमें हम ये नमक डाल देंगे नमक और सारे मसालों को हम आमलों में अच्छी से मिक्स कर लेंगे और यह देखिए यह हमारा मिक्स करने के बाद आमला और हरी मिर्स का चार बनकर बिल्कुल त्यार हो गया है अब इसको हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे ठंडा होने के बाद इसको हम एक जार में भरके रख लेंगे और यह देखिए यह हमारा चार बिल्कुल ठंडा हो चुका है अब इसको हम एक जार में भर लेंगे और ये देखिए, ये सारे अचार को हमने अब शैजार में भर लिया आप चाहे तो इस अचार को अभी खा सकते हैं लेकिन कल तक इस अचार का टेस्ट और भी बढ़िया हो जाएगा क्योंकि हमने जो भी इस अचार में मसाले डले हैं वो कल तक हमारे सोट हो जाएंगे इस तरह से बनाया हुआ अचार हमारा यह काफी लंबे समय तक चलेगा इसे इसे लाइक और शेयर जरूर करें और साथ में प्लीज में चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें फिर मिलती हूँ एक नई रेस्पिके साथ तब तक के लिए जैसे रिशा